आस्था और विश्वास का पवित्र स्थल है रक्सी स्थान। माता की असीम कृपा से यहाँ आने वाले भक्तों की कोई भी मुराद देर सवेर पूरी होती ही है। यही कारण है कि दिनों दिन इसकी प्रसिद्धि बढ़ती जा रही है। आम तौर पर यहाँ पर पूजा अर्चना करने के लिए लोग प्रतिदिन आते हैं, लेकिन यहाँ पर सप्ताह में दो दिन शनिवार और मंगलवार को आने की अपनी अलग मान्यता है। यही कारण है कि इन दो दिनों में यहाँ पहुँचने वालों की संख्या हजारों में होती है। प्राचीन मान्यताओं और भक्तों की अटूट श्रद्धा और विश्वास के कारण आज भी यहाँ मनोकामना पूर्ण होने पर भक्त माता की चरणों में बलि भेंट करते हैं। इतना ही नहीं, माता को चढ़ाई गई बलि को वहाँ पहुँचे लोग प्रसाद के रूप में ग्रहण भी करते हैं। यहाँ पर इन दो दिनों में सैकड़ों की संख्या में बलि दी जाती है। यहाँ पर लोग अपनी मनोकामना के लिए पीपल के पेड़ में लाल कपड़े से लपेटकर ईंट बांधा करते हैं। ऐसा करने के पीछे मान्यता है कि मां की नजर पेड़ पर बांधी गई ईंट पर कभी न कभी पड़ेगी तो उनकी मनोकामना जल्द पूरी होगी। लोगों की बढ़ती संख्या को देखते हुए जिला प्रशासन की ओर से यहां पर भक्तों को आराम करने के लिए दो विश्रामालय बनवाए गए हैं, जिसका इस्तेमाल यहां पर लोग एक साथ बैठकर प्रसाद ग्रहण करने व थोड़ी देर थकान मिटाने के लिए करते हैं। प्राकृतिक दृष्टिकोण से मनोरम यह स्थल आसपास रहने वालों के लिए रोजगार के साधन भी सृजित किए हुए हैं। यहाँ पर जरूरत के हिसाब से लोग छोटी छोटी दुकानें लगाते हैं। कोई लकड़ियाँ बेचता है तो कई प्रसाद के तौर पर लड्डू, पेड़ा और बताशा, पूजा के फूलमाला व नाश्ते की कई छोटी छोटी दुकानें भी लगाई जाती है। लोगों को मां के दरबार तक पहुंचने के लिए Mirzachoki व sahibganj से कई वाहन भी चलने लगे हैं। इस स्थल की प्रसिद्धि का इसी से मायना लगाया जा सकता है कि रेलवे की ओर से शनिवार और मंगलवार को यहां पर पैसेंजर ट्रेनें रोक दी जाती है ताकि रेल मार्ग से जाने और आने वाले भक्त चढ़ सके।